दोस्तों, अगर आपके पास में ब्रदर का printer xerox machine है तो ये video आपके लिए बहुत ही मतलब कि हेल्पफुल होने वाला है। जैसे कि मेरे पास है D C P B seven five three five D W और आपके पास भी होगा तो आपको ये दो चीज़, दो जानकारी होनी चाहिए। मैं अभी सिर्फ दो ही चीज़ों के बारे में आपको जानकारी दे रहा हूँ इस video में। तो सबसे पहले तो दोस्तों, अगर आपका जेरोक्स अगर अच्छा नहीं आ रहा है तो उसे डार्क किस तरह करना है, और दूसरा आपको चंद सेकेंड्स में आपका जो mobail se printer किस तरह कनेक्ट करना है। तो सबसे ईजी तरीका बताऊंगा इस video में। तो सबसे पहले तो हम डार्क वाला सेटिंग देख लेते हैं। मेन्यू बटन दबाना है, नीचे वाला बटन दबाना है, कॉपी के ऊपर हमें ओके बटन दबा देना है, ठीक है। ये दोनों बटन, तीनों बटन से हमारा जो काम है वो हो जाएगा। और यहाँ पे बहुत सारे सेटिंग होते हैं, लेकिन हमें सिर्फ डेंसिटी को ही यहाँ पे चेंज करना है। तो यहाँ पे डेंसिटी अभी मेरी बीच में एकदम, तो इसे हमें बढ़ा देना है, प्लस कर देना है, ओके कर देना है। और जैसे ही हम यहाँ पे ओके करेंगे तो यहाँ पे एक्सेप्टेड आ जाता है, ठीक है। और उसके बाद में आप जेरोक्स करते हैं तो आपका जो जेरोक्स है वो डार्क हो जाएगा। और अगर आपको डार्क नहीं चाहिए तो आप उसे बाद में कम भी कर ले, क्योंकि हर जेरोक्स को डार्क की ज़रूरत नहीं रहती। आप नॉर्मली जो सेटिंग रखेंगे तो भी अच्छा रहेगा, अच्छा निकलेगा। और डबल से मैं आपको बता दूं कि किस तरह करना है। डेंसिटी है उसको बढ़ा लेना है, पूरा फुल कर लेना है। तो और उसके बाद में आपको जब भी ज़रूरत नहीं है उसको कम कर लेना है, क्योंकि ज़्यादा डेंसिटी रखेंगे तो उसका जो बाद में आप जेरोक्स निकालेंगे वो अच्छा नहीं आएगा। यहाँ पे सेटिंग में देखिए, इसे आपको बाद में कम कर लेना है। अगर कोई जेरोक्स, एक जेरोक्स अगर वो बराबर आ नहीं रहा है तो आपको ये सेटिंग कर लेना है, ये आपको बहुत ही मदद होने वाला है इससे। और दूसरा आगे मैं बता रहा हूँ कि आपको किस तरह से आपका जो मोबाइल है वो हमारे printer से कनेक्ट करना है, वो भी चंद सेकंड्स में कनेक्ट करना है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको हॉटस्पॉट अपना जो है वो चालू कर लेना है। हॉटस्पॉट से कनेक्ट होता है दोस्तों, जो हमारा printer है ब्रदर का printer, वो हॉटस्पॉट से कनेक्ट होता है। हम printer के सेटिंग में जाते हैं और हमें यहाँ पे हमारे जो हॉटस्पॉट का नाम शो करता है और उससे कनेक्ट करना पड़ता है। आपको जो आपके हॉटस्पॉट का पासवर्ड है वो जान लेना चाहिए और आपको फिर यहाँ पे सेटिंग में जाना है, मेन्यू बटन दबाना है और यहाँ पे चार नंबर में जाना है नेटवर्क में, और फिर नीचे दबाना है, ठीक है। और यहाँ पे वलान वाईफाई इसके ऊपर दबाना है, ठीक है। और एक और बार ओके करना है सेटअप विजार्ड में। और यहाँ पे आपका जो हॉटस्पॉट है उसका नाम आ जाएगा, जैसे कि मेरे यहाँ पे डॉट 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 करके रखा है मैंने। और आपका जो भी है उसे नीचे बटन दबा के और आप ढूंढ पाएंगे, और मेरा तो दिखा रहा है सबसे ऊपर ही। तो आपको यहाँ पे आपका जो हॉटस्पॉट का पासवर्ड है वो यहाँ पे डालना है। तो नंबर किस तरह लाना है आप देख पाएंगे ऊपर, आप जितने बार ऊपर दबाएंगे उस अलग अलग नंबर आएंगे। आपका जिस तरह का पासवर्ड है उस तरह आप यहाँ पे नंबर लाके और ओके करना है, नंबर लाके और ओके करना है, बार बार इसी तरह करना है और तो आपका पासवर्ड यहाँ पे एंटर हो जाएगा। जैसे कि मेरा जो पासवर्ड है वो है आठ बार एक एक, ठीक है। तो मेरा मैं किस तरह डाल रहा हूँ आप देखिए और आप भी सेम उसी तरह कीजिए। आपका जो पासवर्ड है किस तरह का है, आप उतने बार प्लस वाला बटन या फिर माइनस वाला बटन आप दबाएंगे तो आपका जो नंबर है वो आ जाएगा आसानी से, ठीक है। और लास्ट टाइम में आपका पासवर्ड हो जाता है यहाँ पे, तो उसे दो बार ओके करना है, ठीक है। और यस के बटन के ऊपर हमें क्लिक कर लेना है, ठीक है। और उसके बाद में कुछ टाइम लेगा, कुछ पाँच सेकेंड दस सेकेंड इतना टाइम लेगा और ये यहाँ पे बता देगा कि आपका जो सेटिंग है वो हो चुका है, कनेक्ट हो चुका है और यहाँ पे ओके बटन दबाने के लिए बताएगा। देखिए अभी यहाँ कनेक्टेड हो गया और प्रेस ओके की, ठीक है, हम ओके बटन दबा देंगे। ये हमारा हो गया, मोबाइल से कनेक्ट हो चुका है, मोबाइल से हमारा printer हॉटस्पॉट से कनेक्ट हो चुका है। तो दोस्तों अभी सिर्फ कनेक्ट नहीं हुआ, एक और सेटिंग बाकी रहती है। एप्लीकेशन से जाके और फिर हमें जो हमारा printer है वो कनेक्ट करना पड़ता है। हॉटस्पॉट से तो कनेक्ट हो चुका है लेकिन printer से भी कनेक्ट करना पड़ता है। तो यहाँ पे क्या होता है, अगर हम यहाँ पे सेटिंग में जाते हैं, कनेक्ट करवाते हैं तो बड़ा ही टाइम लेता है। जैसे कि मैं यहाँ पे दबाऊँगा और देखेंगे कि कितना टाइम लेता है, ठीक है। ये हमने दबाया और यहाँ पे देखिए दो तीन तरीके बता रहा है, मशीन कनेक्टेड your network और भी है वाईफाई डायरेक्ट। ये इसके ऊपर हम क्लिक करते हैं तो ये बहुत ही टाइम लेता है। जैसे कि यहाँ पे देखिए सर्च हो ही नहीं रहा हमारा जो printer है। आप कई बार बहुत टाइम लग जाता है, चार पाँच मिनट। इतना टाइम हमें हमारा जो कस्टमर है वो रुकेगा नहीं हमारा मोबाइल कनेक्ट होने तक। तो सबसे इजी तरीका मैं आपको बताऊंगा और उस तरीके से आप चंद सेकंड्स में आपका जो printer है वो कनेक्ट कर पाएंगे, ठीक है। आपको ध्यान देना चाहिए कि आपका जो हॉटस्पॉट है उससे कनेक्ट हुआ है या फिर नहीं। नीचे आपको अपना जो printer है उसका नाम बताएगा, आपका जो भी printer का नाम आएगा वो यहाँ पे बताएगा, तो उसे आपको देख लेना है, ठीक है। और यहाँ पे मैं आपको सबसे जो इजी तरीका है वो बताऊंगा। यहाँ पे तीन तरीके दिख रहे हैं और चौथा तरीका मैं आपको बताऊंगा कि सबसे आसान वे कौन सा है, सबसे फास्ट कनेक्शन किस तरह से कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमें printer में आना है। यहाँ पे जिस तरह मैं कर रहा हूँ वैसे करना है, मेन्यू बटन दबाना है, ठीक है। और यहाँ पे चार नंबर में जाना है आपको, ठीक है। यहाँ पे नेटवर्क है, नेटवर्क के ऊपर हमें ओके करना है, ठीक है। और यहाँ पे नीचे बटन दबाना है, प्लान वाईफाई, ठीक है, उसके ऊपर ओके किया हमने और उसके बाद में हमें एक बार नीचे दबाना है, ठीक है। और यहाँ पे टीसीपी और आईपी बता रहा है, यहाँ पे हमें आईपी के ऊपर क्लिक करना है और एक बार नीचे दबाना है, ठीक है। और यहाँ पे IP address के ऊपर हमें क्लिक करना है। ये आ चुका है हमारा IP address. ये IP address हर बार चेंज होता है, ठीक है। आ, तो ये IP address हमें हमारे मोबाइल के अंदर डालना होता है। तो मोबाइल के अंदर कहाँ डालना होता है मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। हम brother printer के अंदर जाएंगे और यहाँ पे जो हमारे printer का नाम दिखा रहा है, printer का आइकन भी दिखा रहा है, तो हमें उसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे हमें सबसे ऊपर जो राइट में कॉर्नर में दिखा रहा है उसके ऊपर हमें क्लिक करना है। ये जो बाकी तीन तरीके, इससे बहुत टाइम लग जाता है हमें कनेक्ट करने में। तो सबसे इजी वे जो कनेक्ट करने का है वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। ये देखिए ऊपर कॉर्नर में दिख रहा होगा सेट मैनुअली, इसके ऊपर हमें क्लिक करना है। और यहाँ पे देखिए वो जो हमारा जो printer है उसमें जो IP address दिखा रहा है वो डालना है, क्योंकि दोस्तों हर बार IP address चेंज होता रहता है, इसलिए हमें बार बार ये कनेक्ट करना पड़ता है और ज़्यादा टाइम नहीं लगता है IP address देखने में। और यहाँ पे इंटर जैसे ही करते हैं आपको आपका जो printer का नाम है वो आ जाता है और यहाँ पे आप जैसे उसके ऊपर दबाएंगे तो वो कनेक्ट हो जाता है। अगर आप सर्च करके और कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे तो बहुत टाइम लेता है। ये देखिए, और ये हमारा जो कनेक्शन है वो हो चुका है। अभी देखा ना, देखा दोस्तों आपने कि कितना टाइम लगा। तो इजी वे से आप इस तरह से कनेक्ट कर पाएंगे और अगर आप दूसरे तरीके से कनेक्ट करेंगे तो बहुत टाइम लेता है वो। और दोस्तों ये video आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और इस video को लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और और भी कुछ जानकारी अगर brother printer के बारे में चाहते हैं आप तो मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछें, मैं ज़रूर आपको जवाब दूंगा।